भारतीय जनता पार्टी ने उपचुनावों को लेकर अपने प्रत्याशी घोषित कर दिए हैं। मैनपुरी सीट से रघुराज शाक्य को प्रत्याशी बनाया गया है और माना जा रहा है सबसे रोचक चुनाव मैनपुरी का होने वाला है। बात करेंगे डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य जी से। सर, ये रघुराज शाक्य को टिकट दिया गया है और क्या लगता है कि फाइट कर पाएंगे, क्योंकि वो मुलायम सिंह के गढ़ माना जाता था मैनपुरी?
नहीं, श्री मुलायम सिंह यादव जी के प्रति जो सम्मान उनके परिवार के पुत्र हों चाहे उनके अन्य सदस्य हों, जो सम्मान उनके मन में नेताजी के प्रति था वो सम्मान हम लोगों के मन में भी है और हम नेताजी को नमन करते हैं और इस विश्वास के साथ कह सकते हैं कि उनके ही सम्मान में 2019 के लोकसभा चुनाव में बहुत बड़ी जीत का अंतर नहीं था, लेकिन उस समय प्रचार करने के लिए ना हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी गए थे, ना माननीय प्रधानमंत्री जी गए थे, ना कोई वरिष्ठ नेता गया था कि नेताजी अगर संसद में रहेंगे वो वरिष्ठ नेता हैं। लेकिन अब नेताजी नहीं हैं, उनके निधन के कारण से यह सीट खाली हुई है और श्री रघुराज शाक्य जी वहाँ से सांसद रह भी चुके हैं और भारतीय जनता पार्टी में वह विधानसभा चुनाव से पहले शामिल हुए थे और मुझे पूरा विश्वास है रिकॉर्ड वोटों से मैनपुरी लोकसभा सीट भारतीय जनता पार्टी की झोली में होगी, कमल का फूल खिलेगा।
रघुराज शाक्य के बारे में कहा जाता है शिवपाल जी के गुट के माने जाते हैं, तो फिर आपके पार्टी में जो है वो शामिल हो गए कहीं ना कहीं आके, तो क्या अंदर खाने कहीं यादव परिवार का भी सपोर्ट मिलेगा आपको?
देखिए, हम यदुवंशी तो हमारे साथ है ही, मतलब उनके परिवार की बात मैं नहीं करना चाहता, परिवार का विषय परिवार का है, लेकिन मैं यह ज़रूर कह सकता हूं कि मैनपुरी लोकसभा क्षेत्र के जो मतदाता हैं वो भाजपा की ताकत बढ़ाना चाहते हैं, मोदी जी की ताकत बढ़ाना चाहते हैं। उसी के कारण से मैनपुरी का विकास भी है, UTTAR PRADESH का विकास भी है, देश का भी विकास है। मोदी जी के नेतृत्व में अगर भाजपा मजबूत होती है, केंद्र में हमारी सरकार है, प्रदेश में हमारी सरकार है, और सपा प्रत्याशी जी को वोट देना यानी वोट को बर्बाद करना है। इसलिए सभी से मेरी अपील है कि भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी भाजपा के चुनाव निशान कमल के फूल पर श्री रघुराज शाक्य जी को अपना आशीर्वाद देकर के विजयी बना।
डिम्पल यादव को प्रत्याशी बनाया गया है, क्या छोटी बहू को प्रचार के लिए भेजेंगे आप लोग अपर्णा यादव को?
तो पार्टी तय करेगी, अभी जो स्टार प्रचारकों की सूची आएगी, जिनको भेजना होगा वहाँ भेजा जाएगा। ये पार्टी कोर टीम तय करेगी, व्यक्तिगत नहीं तय होता।
एक सवाल आखिरी था, दो सीटों पर और घोषित हुए हैं प्रत्याशी, एक खतौली सीट है और दूसरी रामपुर है। आकाश सक्सेना और राजकुमारी जी को टिकट दिया गया है, इन सीटों की क्या स्थिति रहेगी आपकी नज़र में?
निश्चित तौर से आप विश्वास रखिए कि रामपुर में आकाश सक्सेना एक जुझारू भारतीय जनता पार्टी के नेता कार्यकर्ता हैं, उनकी विजय, और खतौली से श्रीमती राजकुमारी सैनी जी हैं, जो हमारे विधायक विक्रम सैनी जी थे, जिनकी सदस्यता समाप्त हुई, उनकी पत्नी है और उनको टिकट दिया गया है। और आप विश्वास रखें कि UTTAR PRADESH के तीनों उपचुनाव में कमल का फूल खिलेगा।
बातचीत के लिए शुक्रिया। आपने सुना डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य जी को, उन्होंने स्पष्ट कहा कि आने वाले समय में जब नतीजे आएंगे उपचुनावों के तो भारतीय जनता पार्टी का कमल हर जगह खिलता हुआ नजर आएगा। कैमरामैन श्रवण कुमार के साथ सीमाब नकवी, BHARat SAMACHar, लखनऊ।